दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको एक स्टार्टिंग की वीडियो में आपको बोल दिया था, जैसे जैसे Tata PUNCH की रिलीज़ डेट पास आती जाएगी, वैसे वैसे इसकी लीक्स हमारे सामने आती जाएँगी और ये गाड़ी के जो हुलिया है अंदर से या बाहर से, यानी कि एक्सटीरियर और इंटीरियर, सब कुछ डिटेल्स हमें बस पता ही चलती जाएँगी रिलीज़ से पहले। ऑलमोस्ट इस गाड़ी के बारे में हमें सब कुछ पता चल जाएगा। इसका एक खूबसूरत सा कलर आप यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर ये एक नई वीडियो अभी हमारे पास आई है और यहाँ पर आप देखिए कि किस तरह की ये पूरी साइड लुक है, फ्रंट लुक है और इसकी टेल लुक भी आपको दिखाएँगे, यानी कि जो रियर लुक है। इसके 16 इंच के alloy wheel, diamond cut alloy wheels हैं, बहुत ऑसम लग रहे हैं। ट्राई एरो शेप के इसके जो टेल लाइट्स हैं ये दिखाई दे रही हैं, जिसमें आपको एलईडी और हेलोजन लाइट्स दोनों मिल जाएँगी, रियर रिफ्लेक्टर्स मिल जाएँगे और काफ़ी अच्छा इसका बैक बनाया गया है। पंच की बैजिंग और टाटा की बैजिंग भी आपको वहाँ पर मिल जाती है। और यहाँ पर देखिए जो सेंसर्स हैं वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएँगे और एक कैमरा भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बूट स्पेस का हम अभी इस तक अंदाज़ा ही लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितना बूट स्पेस है, बट यहाँ पर करीब 200 लीटर के आसपास का बूट स्पेस मिलने वाला है। और जैसे हमें टियागो में मिलता है कुछ उस तरह का बूट स्पेस मिलेगा, आजू बाजू कुछ थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है। रियर रिफ्लेक्टर है, डुअल टोन गाड़ी है, ब्लैक एंड ब्लू, बहुत ऑसम कलर लग रहा है। ये आपको बता दूं कि ये वाला कलर आपको सफारी में भी देखने के लिए मिल जाता है और काफ़ी अच्छी लुक के साथ आ रही है। एलईडी लाइट्स हैं इसमें जो कि इसके रियर प्रोफाइल की तरफ दी गई हैं, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिल जाता है, रूफ रेल्स मिल जाते हैं। अब थोड़ा सा गाड़ी के साइड में चलते हैं। डोर हैंडल आपने पीछे वाले डोर पे देखा किस तरह का है, बहुत प्यारा लग रहा है। O R V Ms with turn indicators आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है। यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर लगवाया है गेट में। स्टीयरिंग व्हील आप देख सकते हो, बहुत एक नीट फिनिश के साथ आपको ये पूरा जो कैबिन है ये मिल जाता है। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है। यहाँ पर इसका आप ऑडोमीटर देखिए, डिजिटल प्लस आपको यहाँ पर एनालॉग जो मीटर है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। स्टीयरिंग व्हील पे आपको कुछ कंट्रोल्स मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए हेडरेस्ट जो है वो फ्लेक्सिबल आपको मिल जाएंगे, यानी कि एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएगा। और पीछे का जो स्पेस है, बहुत लोगों की डिमांड थी कि पीछे कितना स्पेस है, तो आपको बता दें कि ठीक ठाक स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर ये फैब्रिक सीट्स आपको मिल रही हैं, इंटीरियर काफ़ी अच्छा है। ये देखिए इसके, और एक अच्छी बात है यहाँ पर आपको फोर डोर इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल जो जो पावर विंडोज़ हैं ये भी मिल रही हैं और इसका ऑटोमेटिकली एडजस्टेबल आपको ओ आर वी एम भी मिल जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है। सेवन इंच की टच स्क्रीन यहाँ पर लगी हुई है, बहुत अच्छा फिनिश है। डुअल टोन डैशबोर्ड आपको मिल रहा है, ग्लव बॉक्स मिल रहा है कूल्ड, और यहाँ पर एक छोटा सा लैंप भी दिया हुआ है। काफ़ी अच्छा स्पेस यहाँ पर भी है। और एसी वेंट्स के ऊपर जो ये सिल्वर जो कलर है या गाड़ी का जो कलर है वो आपको मिल जाता है। I R V M यहाँ पर मैनुअल दिया गया है, ऑटोमेटिक देना चाहिए था, बट ठीक है, सब कुछ हर गाड़ी में नहीं मिल सकता, बजट भी देखना पड़ता है, ये बात सच है।
तो देखिए किस तरह की लुक कार के आ गई है। अभी तक की सबसे बेहतरीन वीडियो मैं इसको बोलूँगा। मज़ा आ गया यार देख करके, क्या औसम लुक है। बाकी एक बारी दोबारा झलक दीजिए इस गाड़ी पे, बिल्कुल मिनी टाटा हैरियर या फिर सफारी का बच्चा लगती है ये गाड़ी। और यहाँ पर डीआरएल ऊपर दिए गए हैं, नीचे हेडलाइट्स दी गई हैं, और जो कि आपको हेलोजन प्लस प्रोजेक्टर लाइट में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी येलो लाइट्स हैं, और आप इसको चाहें तो बाद में चेंज भी करवा सकते हैं। और मतलब मौसम लुक है यार, एक छोटी सी टाटा हैरियर ही बोलूँगा, कम बजट की टाटा हैरियर है, बिल्कुल वैसे ही लुक कुछ कुछ आ रही है। लेकिन हाँ, लोगों का यहाँ पे मिक्स जो अपना अपना ख्याल है, ठीक है, सबका अपने अपनी राय होती है, सब अपने अपना राय रखते हैं। और यहाँ पर भी आप अपने विचार जो हैं वो आप यहाँ पर ज़रूर शेयर करना, आपको कैसी लग रही है। अच्छा, साइड क्लैडिंग के लिए बहुत लोग बोल रहे हैं कि भाई साइड क्लैडिंग में प्लास्टिक बहुत ज़्यादा दे दिया है भाई। देखिए, इससे मजबूती कम नहीं होती है, उल्टा जो खूबसूरती है या फिर इसकी जो लुक्स है, हाँ ठीक है, लुक्स किसी को पसंद आएंगी किसी को नहीं आएंगी, बट यहाँ पर जो है इसको एक मिनी क्रॉसओवर का लुक देने की कोशिश करिए, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको क्लैडिंग मिल जाती है। और आपको क्लैडिंग का एक फ़ायदा ये होता है कि आपको गाड़ी को स्क्रैचेस कम लगते हैं। बूट में आप ये देख रहे हैं कि एक पार्शल ट्रे भी आपको मिल जाएगा। स्पेस ठीक ठाक लग रहा है, एक बड़ा बैग तो ईजिली आ जाएगा इसमें। अब देखिए क्या होता है ना कि हम लोग बहुत बारी एक्सपेक्टेशन रख लेते हैं कि भाई छोटी गाड़ी है लेकिन बूट स्पेस ज़्यादा चाहिए, भाई वो कैसे पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, सब कुछ एक गाड़ी में नहीं मिल सकता, बट यहाँ पर आपको ठीक ठाक स्पेस मिल जाएगा, वो अभी आपने इस वीडियो में देख लिया है। एटलीस्ट एक बैग, जो बड़ा बैग होगा वो तो आप इजीली रख सकते हैं, और साइड में भी कुछ जगह ज़रूर आपको मिल जाएगी। डोर हैंडल्स भी हम आपको दिखाएंगे, थोड़ा सा आपको यहाँ पर एक शॉर्ट टाइम में ही देखना पड़ेगा खैर, बट मैं अभी अभी बता रहा हूँ कि भी ऐसी और वीडियोस आने वाली हैं आपके पास। तो ये जैस-, जैसे आपने अभी यहाँ पे देखा डोर हैंडल ओ आर वी भी काफ़ी खूबसूरत से लग रहा है, बिल्कुल आपको ये नई जो हमारी जो नेक्सॉन है उसकी तरह आपको मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील काफ़ी स्मूथ है और डी कट स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये है ऑटोमेटिक कार, तो यहाँ पर आपको दो नीचे अगर आपने अभी देखा होगा तो दो ही लीवर आपको मिलते हैं। क्रूज़ कंट्रोल आपको स्टीयरिंग पे दिखाई दे रहा होगा। मतलब मज़ा आ गया यार, गाड़ी बहुत खूबसूरत से डिज़ाइन करी गई है और टाटा अब मजबूती के साथ खूबसूरती भी ज़रूर देता है। इंटीरियर में आप रूफ में देखेंगे तो यहाँ पर white and black theme interior पूरा आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाएगा। इस एसयूवी में, छोटी सी एसयूवी में मिल जाएगा, माइक्रो एसयूवी में। और यहाँ पर जो लुक हैं या आप ये देखिए, जैसे ये जो आपको जो फंक्शंस मिल रहे हैं काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, ओ आर वी एम हो या फिर इलेक्ट्रिकली पावर विंडोज़ मिले तो ये एक अच्छी चीज़ है भाई। अभी हमने जैसे अभी आपको बताया था कि कुछ गाड़ियाँ आ रही हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, बट अभी कुछ कार्स आएंगी जिनमें पीछे शायद आपको पावर विंडो भी ना मिले, लट्टू मिलेगा घुमाने के लिए, वो घुमाते रहना, वीडियो गेम खेलते रहना। तो यहाँ पर एक अच्छा सा स्मूथ सा आपको जो डैशबोर्ड है ये भी मिल रहा है ऑल्ट्रोज की तरह, और आपको मतलब काफ़ी स्मूथ मिल रहा है, है ना। आपको ये भी बता दूं कि हाँ, ये भी कहना कुछ गलत नहीं होगा कि भाई ये इसकी सीधी सीधी टक्कर जो है ना वो ऑल्ट्रोज के साथ भी होगी, क्योंकि आपको बता दूं कि ऑल्ट्रोज के आसपास की ही ये कार रहने वाली है।
साइज़ में ऐसे देखने में बहुत ज़्यादा छोटी लग रही है, मगर इतनी भी छोटी नहीं है। ये आगे आने वाली जो हम अभी देखेंगे, जब टाइम आएगा तो उसमें स्विफ्ट के साथ भी इसका पंगा नज़र आएगा। स्विफ्ट या वैगन आर हो, इन सब के साथ इसकी टक्कर ज़रूर होगी। अब ये अब आप दूसरा कलर देख रहे हैं इसी में, जो कि ये कल रिलीज़ हुई थी। तो काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स भी इसमें आ रहे हैं। होपफुली इसमें रेड भी आ रहा है और ब्लू हमने देख हम देख चुके हैं ब्लू एंड वाइट वाला। काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स अभी आ रहे हैं। आज कमेंट कई लोगों के मैंने पढ़े थे कि भाई इसका ब्लैक एडिशन कब आएगा, डार्क एडिशन कब आएगा। तो देखिए डार्क एडिशन ना टाटा डार्क एडिशन को थोड़ा सा ज़्यादा वो करती है, हाइक करती है, जो कि अच्छा लगता भी है। तो शायद डार्क एडिशन एकदम से ना आए, थोड़े दिनों के बाद आ जाएगा, ये है। तो अब आप लोग कमेंट करके हमें जल्दी जल्दी बताइए कि आपको ये कैसी लग रही है और आपको इसका कौन सा कलर अभी तक का बेहतरीन लगा है। प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अगर आपने अभी तक नहीं किया हो तो।